आनंद की पाठशाला मैं आपका स्वादत है मैं जगत कामना है आपका जीवन शान्ती और आनंद से भरपूर हो शान्त मन और आनंद मैं जीवन के लिए ध्यान कैसे करें यह हमारा आज का विशे है आज पश्चिम में विज्ञान के एक दो सौ दो सो प्रियोगों ने नहीं हजारों हजार प्रियोगों से यह सिद्ध हो चुका है कि ध्यान हमारे लिए बहुत लाब दायक है और हमारे पूर्व की संस्क्रिप्टी में तो प्राचीन काल से ही हमें ज्यात है कि आनंद मैं जीवन के लिए ध्यान सरवोत्तम उपाय है तो बिना किसी भूमिका और उल्जन भटकन के जानेंगे की ध्यान कैसे करें शान्त मन और आनंद मैं जीवन के लिए ध्यान कैसे करें सबसे पहले आराम से बैठ जाएं जैसे भी आपको आराम लगे आप बैठ जाएं सुखासन या सिध्धासन काफी है पदमासन या अर्द पदमासन लगाने की अवश्यक्ता नहीं है लगा सके तो अच्छा अपनी पीट एकदम सीधी रखें कमर, पीट, गर्दन, सिल इसको सीधा रखें लेकिन बहुत जादा तनाव या अक्राइन हाँ उसे सीधा लेकिन अराम से आँखों को बंद कर लें और चेहरे में तनाव न रहे अराम से रहें आप तो सीधी ए पीट आँखें बंद हैं आप अराम से बैठे हुए अब आपको सारा ध्यान आपके नाक या नासिका के दोनों द्वारों पर केंद्रित करना है नाक के अंदर जो सांस जा रही है और नाक से बाहर जो सांस आ रही है उसके प्रती सजग होना है जागरू कोकर भीतर जाती हुई सांस और बहार आती हुई सांस को बहुत ध्यान पूरवग देखना है आखे बंद रखते हुए तो निरंतर सांसों को महसूस करते जाईए सांसों को अनुभौग कीजिए सांस आ रही है और सांस जा रही है पूरा ध्यान इस खेतर में आपको केवल सांस को देखना है जानना है करना कुछ भी नहीं है सांस को गहरा मत करिए सांस को तेज मत करिए धीमा मत करिए प्राक्रतिक रूप से जैसी सांस चल रही है सांस को उसी तरह से चलने दे आप केवल उसको देखिए सांस को लगातार देखते रहें आँखें आपके बंद रहें और आप अराम से पीट सीधी करके बैठे रहें ध्यान में ये बहुत आवश्यक है कि आप ज़्यादा हिलें डूलें नहीं शुरू में थोड़ी परिशानी होगी और धीरे धीरे आपके आदत हो जाएगी सांस पर लगातार ध्यान बनाए रखें ध्यान भटक जाता है ये है स्वभाविक है अगर ध्यान भटक जाए तो आप परिशान नहों ध्यान को वापस लाएं एक बार, दो बार, दस बार सौ बार, जितनी बार आवश्यक हो ध्यान को प्रेम से वापस लाएं ज़्यादा परिशान नहों सांस को निरंतर देखते रहें ये एक क्रम पांस से दस मिनित तक चलता रहे आप केवल सांस को देख रहे हैं और आपकी आँखें बंद है इसके बाद आँखों को बंद रखते हुए सांसों पर ध्यान रखते हुए आप अपने शरीर के प्रती समवेदन शीन हों शरीर के प्रमकांगों को पहले अंदर ही अंदर देखें सिर दोनों हाथ धर दोनों पैर अंदर ही अंदर अपने शरीर को महसूस करें देखें और उसके बाद शरीर के एक एक अंग को देखना शुरू करें सिर, माथा, आँखें, नाक, होट, गर्दन, सीना, पेट, दोनों हाथ, पीट, कमर, दोनों पाउं अंदर ही अंदर पूरे शरीर का निरीक्षन करते रहें और इसके साथ साथ सांस की पहरेदारी चलती रहे शरीर के सर्वेक्षन पर कुछ समय लगाएं यह दूसरा चरण है अब इसके बाद आपने जिस तरह से शरीर को देखना शुरू किया था अब शरीर को आराम देना शुरू करिए शरीर को शांत करना शुरू करिए शितिल करना शुरू करिए तो सिर से शुरू करिए, सांसों पर ध्यान रखिए, सिर को अराम दीजिए, सीने को अराम दीजिए, दोनों हाथों को अराम दीजिए, दोनों पैरों को अराम दीजिए अनुभव कीजिये कि सांसों के साथ साथ दीरे दीरे आपका शरीर शान्त हो रहा है तनाव मुक्त हो रहा है और धीरे धीरे एक एक छोटे छोटे अंगों की तरफ जाकर आप उनको सुकून दीजिए शान्ति दीजिए अराम दीजिए तो जो ध्यान की विदी हमने जानी है उसमें सबसे पहले आपको बैठना है अराम से पालती मार कर पीठ सीधी रखनी है आँखे बंद रखनी है और पूरा ध्यान सांसों पर सांस आ रही है सांस जा रही है उसको महसूस करिए नासिका के अंदर जाती है नासिका के बीवारों से अगर टकराती है एक एक सूक्ष्म अवलोकन कीजिए जिस तरह अब ध्यान में उतरते जाएंगे तो आपका अवलोकन और सूक्ष्म होता जाएगा कुछ देर तक आपको केवल सांस को देखना है उसके साथ कोई अभ्यास नहीं करना तो ये ध्यान का पहला चरण है आपको केवल अपनी सांसों को देखना है सांस लंबी है छोटी है गहरी है या उतली है जैसी भी है केवल उसे जानिये उसको देखते रही है अगले चरण में आपको अपने शरीर के एक एक अंग का आंत्रिक अवलोकन करना है और फिर तीस्रे चरण में शरीर के अंगों को शान करना है तनाव मुक्त करना है तो ये अभ्यास आप प्रती दिन दस से 20 मिनिट केले करना शूरू करिए आपको लगेगा कि आपके जीवन में एक शांतता, एक ठहराव, एक आनंद, आंत्रिक आनंद आप अनुभव करने लगे हैं ये ध्यान का पहला चरण है, इसके बाद के जो चरण है, हम उत्तर उत्तर ध्यान की गहराईयों में जाएंगे ध्यान एक दो दिन का अभ्यास नहीं है, ये जीवन भर की तपस्या है, हम आगे के किसी वीडियो में ध्यान की विधी को आगे लेकर चलेंगे तो ध्यान करते रहिए प्रति दिन आप खुश रहें, खुशाहाल रहें, यही कामना है